एक नई सोच नया विश्वास।
लेकिन संसार में समय समय पर ऐसे अनेक महात्माएं होकर के गए हैं जिनके त्याग, तपस्या और प्रभु मिलन की लगन की कहानियों से सारा जग वाकिफ है। तो एक प्रश्न जहन में जो घूम रहा है वो ये कि परमात्मा ने brahma baba को ही क्यों चुना?
ये तो बात सही है कि समय प्रति समय अनेक महात्माएं इस संसार में आए जिन्होंने प्रभु मिलन की विधियां बताई, और इसी तरह ये भी समय है कि जब इस समय में भी कोई ना कोई महान आत्मा का जन्म होना ही चाहिए, क्योंकि वैसे अगर देखा जाए तो भगवान किसी का भी तन चुनते थे।
जी। जी।
अगर आपका तन चुनते थे या किसी का भी तन चुनते थे इस संसार में से, तो प्रश्न तो उठना ही था कि भाई भगवान ने इसी का तन क्यों चुना।
जी बिल्कुल।
लेकिन हम सभी जानते हैं कि चाहे जीसस क्राइस्ट आए, महात्मा बुद्ध आए, ऐसे कई महान आत्माएं आए जिनके द्वारा परमात्मा ने समय प्रति समय कोई ना कोई दिव्य कार्य कराया, तब उनके लिए तो ये प्रश्न नहीं उठा।
जी। जी।
ये समय में परमात्मा को मालूम है, उसको कहा ही जाता है जानी जाननहार, सब कुछ जानते हैं। तो हर व्यक्ति की मनस्थिति को, उसकी आत्मा की प्योरिटी को वो जानता है।
जी।
और इस संसार में कौन ऐसी पात्र आत्मा है जो परमात्मा कार्य करने के लिए उत्तम हो, उसे पता है।
जी।
इसलिए ये तो आज ऐसा हो गया दुनिया के अंदर कि जैसे मनुष्य हर चीज को मॉनिटर करना चाहता है, तो परमात्मा के कार्य के लिए भी जैसे मॉनिटर करना चाहता है।
हम्म।
वास्तव में भगवान को पता है कि उसको किस तन की आवश्यकता है और किस तरह से उसे इस संसार के अंदर अधर्म का नाश और सतधर्म की पुनर्स्थापना करानी है।
जी।
और उसके लिए पिताश्री जी का तन उचित इसीलिए समझा उन्होंने क्योंकि गृहस्थ धर्म में थे।
जी।
दूसरा, एक बिजनेसमैन थे, जौहरी थे, हीरे जवाहरात का बिजनेस करते थे, तो बिजनेस के कारण भी उनको अनुभव ज़्यादा था।
जी।
गृहस्थ धर्म में होने कारण गृहस्थ जीवन की क्या प्रॉब्लम्स होती है उसका भी अनुभव था।
जी।
तो ये सारा अनुभव होने के कारण वो शायद संसार को अच्छी दिशा दे सकते थे अपने अनुभव के माध्यम से भी।
जी।
दूसरा के एक जौहरी के पास अथाह धन था। वैसे परमात्मा ने अनेक गुरुओं के माध्यम से भी कार्य कराया, भाई कई लोगों ने अपने तन मन से पूरे समर्पण भावना के साथ, त्याग तपस्या के साथ कार्य किया।
जी।
लेकिन ये जो कार्य था कि जब उस समय माताएं बहनें विशेष जैसे मर्यादा में रहती थी, उन्हें घर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं होती थी, ऐसे समय पर परमात्मा ने इस संसार में अवतरण किया।
जी। जी।
और उस समय परमात्मा ने यही एक विशेष कार्य या ज्ञान का कलश माताओं बहनों के सर पर रखा। यही एक संकल्पना थी brahma baba की भी कि अगर माताएं बहनें आगे आएंगी तो शायद समाज का उद्धार हो सकता है।
जी।
क्यों? क्योंकि एक माँ के अंदर ही बच्चे को संस्कार देने की कला होती है जो और किसी के अंदर नहीं होती है। और इसीलिए परमात्मा ने भी यही समझा और brahma baba की भी एक विजन थी कि ये आध्यात्मिक संस्कार देने का कार्य भी जितना सुकुशल माताएं बहनें कर सकेगी उतना शायद और कोई नहीं कर सकेगा।
जी। जी।
इसीलिए उन्होंने माताओं बहनों को आगे किया और वंदे मातरम कह करके उनको ये ज्ञान का कलश दिया। समाज के अंदर अनेकों को ये आध्यात्मिक संस्कार सींचने का कार्य सौंपा।
जी।